हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Adnan Khan, welcome back to my channel movies multiverse. और आज हम review करने वाले हैं money heist season 5, जिसका बहुत ही बेसब्री से मैं और जो लोग इस सीरीज़ को देख चुके हैं वो बहुत ही बेसब्री से इस वेब सीरीज़ का इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन क्या कहूँ मैं, मेरे मुंह से ना गंदे शब्द निकलना शुरू हो जाते हैं नेटफ्लिक्स वालों के लिए। एक्चुअली में इसके जो लास्ट सीज़न है उसमें 10 एपिसोड आते हैं, लेकिन जैसे ही 5 एपिसोड कंप्लीट हुए और नेटफ्लिक्स वालों ने इस वेब सीरीज़ की जो हाइप बनी हुई थी उसको गेन करने के लिए इसके 5 वेब सीरीज़ को डब किया और सीधे रिलीज़ कर दिया। तो गाइज़ बहुत ही ज़्यादा दिमाग ख़राब, चुतिया पक, मतलब हम लोगों का एकदम चुतिया काट दिया है नेटफ्लिक्स वालों ने। तो गाइस कर क्या सकते हैं, खैर बहरहाल हमारा जो review है आज जिसको कर रहे हैं हम, तो थोड़ा लेट है review, क्योंकि आ, इस वेब सीरीज़ को जिस दिन Shang Chi the legend of the ten rings release हुई थी उसी दिन रिलीज़ कर दिया गया था, लेकिन हमने उसका review तो सेम डे किया, लेकिन क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा लेट हो गए यार, जॉब वॉब का मसला रहता है, सारी चीज़ें रहती हैं। अब यही तो नहीं है खाली review करें, और इतना बड़ा हमारा चैनल भी नहीं है कि सीधे इसी पे ही फोकस कर सकते हैं, लेकिन जितना चाहते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको पहले review दें। तो कोई नहीं, आज हम review करते हैं money heist season 5। तो गाइज आप लोगों का सबसे पहला क्वेश्चन एक ही उठता होगा कि आपको 4 सीज़न देखने के बाद जो इंतज़ार था, जिस चीज़ का आपको इंतज़ार था, वो चीज़ इसमें आपको दिखती है या नहीं दिखती है, कंप्लीट होती है नहीं। जैसे कि आप जानते हैं कि जो एंड हुआ था सीज़न 4 का, वो हुआ था कि हमारा जो मास्टरमाइंड मिस्टर professor वो एक पकड़े जाते हैं और सियारा आकर जो लेके चलती हैं इतना बड़ा सा, वो जो है आकर हमारे professor को पकड़ लेती हैं। उसके बाद वहाँ से इतनी ज़बरदस्त हाइप बनती है, जैसे कि कटप्पा को बाहुबली ने क्यों मारा, professor को पकड़ा तो आगे क्या हुआ। तो गाइज वहीं से आगे स्टोरी चलती है और सियारा पकड़ लेती हैं हमारे मिस्टर professor को। और गाइज कहानी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जाती है, जिस तरह से मतलब कि जिस तरह से एंड हुआ था उसी तरह से स्टार्ट होती है, उसी हाइप, उसी पावर, उसी एक्शन के साथ मूवी वेब सीरीज़ आगे बढ़ती है।
और सियारा इंस्पेक्टर जो है हमारे मास्टरमाइंड को पकड़ लेती हैं। तो गाइज़ आप लोगों का सिर्फ एक ही सवाल यहाँ पर बनता है कि आपके ये चार सीज़न देखने के बाद क्या आपको ये वाला सीज़न देखना भी चाहिए या नहीं, अपना इम्पॉर्टेंट टाइम इस सीज़न को देना भी चाहिए या नहीं। तो गाइज़ मैं आपसे कहूँ देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, आपको मेरी तो माननी नहीं है। खैर आप चार सीज़न देख चुके हैं तो आपको money heist ने अपना फ़ैन बना ही लिया होगा, तो आपसे तो सब्र होने का नहीं है। पाँच ही सही, जो भी मिला ठीक ही सही, देखना तो है ही है। तो गाइज़ अगर आपने चार सीज़न देखे हुए हैं तो आपके लिए भाई मस्ट वॉच है। कोई यार मतलब गलती से भी मिस कर ही नहीं सकता, जिसने चार सीज़न देखे हैं वो गलती से भी इस सीज़न को मिस कर नहीं सकता। हालांकि नेटफ्लिक्स ने चूतिया काट दिया है, लेकिन क्या करें, पाँच ही सही, मिले तो सही। तो सभी कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में कि आपको देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। तो उससे पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। उससे ये होगा हमारी चाहे बकचोदी हो या कुछ भी हो, आपको सबसे पहले मिलेंगी और हर review आपको सबसे पहले पहुंचाएंगे। तो guys please subscribe my channel और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो कहानी शुरू होती है कि in the end of the season four के इंस्पेक्टर सियारा आकर जो है हमारे मास्टरमाइंड professor को पकड़ लेती हैं और वहाँ पे एक गोली भी चल जाती है सियारा के हाथों। तो वहाँ पे सस्पेंस क्रिएट हो जाता है कि वो professor को गोली लगी, professor ज़िंदा है या नहीं है, क्या हुआ professor का। जिस तरह से बाहुबली में हाइप बनी थी कि बाहुबली को कटप्पा ने क्यों मारा, इसी तरह का एक बहुत ही ज़बरदस्त सस्पेंस क्रिएट हो जाता है। और गाइज वहीं उसी पावर के साथ, उसी पैशन के साथ शुरू होती है money heist season 5। तो गाइज इंस्पेक्टर सियारा अपना इतना बड़ा सा पेट लेके और आ जाती हैं हमारे मास्टरमाइंड professor को पकड़ने के लिए, और वो पकड़ भी लेती हैं। और अब जो है हमारा जो मास्टरमाइंड है चोरी का, जो सबको गाइड कर रहा है बैंक ऑफ स्पेन में, जिसके आ, मतलब माइंड के बगैर एक सोना तो क्या एक कुछ भी नहीं कर सकते यार, वो लोग इतने ज़्यादा चूतिया दिखाए हैं उसमें कि मास्टरमाइंड हमारे professor के बिना वो कुछ नहीं कर सकते, सब आपस में लड़ते रहते हैं। तो गाइज अब मास्टरमाइंड आ गया है सियारा के कब्जे में, तो आगे क्या होगा? तो गाइज आगे होता है कि जो हमारी गवर्नमेंट है, क्या नाम है, मैड्रिड की, स्पेन की जो गवर्नमेंट है, वो सहारा लेती है मिलिट्री का, और मिलिट्री को अंदर भेजने की पूरी पूरी कोशिश करती है और वो भेज भी देती है। तो अब गाइज देखना ये होगा इम्पोर्टेंट कि मास्टरमाइंड के ना होते हुए क्या मास्टरमाइंड की टीम उस आ, अपनी बैंक ऑफ स्पेन की चोरी को अंजाम दे पाती है या नहीं दे पाती। तो गाइज़ यही सब देखने के लिए आपको देखना होगा ये सीज़न 5, जो कि इंटरेस्टिंग है लेकिन बीच बीच में बोर भी है। उसकी मैं आगे आपको बताऊंगा कि ये थोड़ा सा बोर क्यों है, और दिमाग ख़राब तो हो ही जाएगा जब 10 एपिसोड लास्ट सीज़न में है और आपको सिर्फ 5 ही एपिसोड दिए जाएँ। तो गाइज़ कैसा आपको देखने के बाद पता लग ही जाएगा कि मैं किस किस बारे में बात कर रहा हूँ। तो गाइज़ खैर जो भी मिला बेटर है, देख सकते हैं, क्योंकि देखना तो ज़रूरी है, आप तो मानेंगे नहीं तो देखना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। गाइस बात करें डायरेक्शन की तो पिछली मूवी की तरह बिल्कुल सेम डायरेक्शन, उसी तरीके से ब्यूटीफुल डायरेक्शन इस वेब सीरीज़ में भी दिया गया है। अब बात कर लेते हैं एक्शन की, तो पिछली वेब सीरीज़ पिछले सीजन्स के मुकाबले में एक्शन थोड़ा कम है, स्टोरी थोड़ी ज़्यादा है। और गाइज इसमें हमारे जो हैं berlin, berlin के बेटे को भी दिखाया गया है पास्ट में। तो गाइज़ लेकिन उसका जो है मेन मुद्दा क्या है, मेन आउटपुट क्या है, वो अभी तक इन पांचों एपिसोड में नहीं निकल के आया है। तो होपफुली कि वो उसका कुछ ना कुछ कनेक्शन अगले पांच सीज़न जो दिसंबर में रिलीज़ होने वाले हैं उससे होगा ही होगा। बात करें सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की, तो पिछली बार की तरह इस बार भी सभी कैरेक्टर का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त है। बस थोड़ी सी बीच बीच में मूवी बोर लगती है क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा ही पास्ट में ले गए हैं, और क्योंकि हम लोग कैरेक्टर, जितने भी कैरेक्टर इस वेब सीरीज़ में हैं सबसे इतने ज़्यादा अटैच्ड हैं और सबके बारे में कुछ ना कुछ हम जानते ही हैं। तो इस बार जो है ना उन्होंने कुछ ज़्यादा ही पास्ट स्टोरी दिखाई है, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग सब जानते ही हैं इन सभी कैरेक्टर के बारे में, तो इतनी ज़्यादा स्टोरी दिखाने की ज़रूरत तो थी नहीं। तो berlin के पास दिखाया जाता है वो थोड़ा सा बोर लगता है, आउटपुट कुछ निकल के आता नहीं है उसका। हाँ, हालांकि उसका कुछ ना कुछ कनेक्शन अगले पाँच सीज़न में आपको ज़रूर दिखाई देगा, अगले पाँच एपिसोड में आपको ज़रूर दिखाई देगा। और गाइज इतनी ज़्यादा पास्ट आपको दिखाया जाता है मिस टोक्यो का, क्योंकि हम लोग टोक्यो से सबसे ज़्यादा वाकिफ़ हैं कि टोक्यो कौन थी, क्या करती थी पहले, तो उनका जो पहले का लव है वो भी दिखाया जाता है। तो इतना ज़्यादा दिखाया जाता है कि एक्चुअली में हम खुद ब खुद गैस कर जाते हैं कि टोक्यो के साथ तो कुछ ना कुछ बड़ा होने ही वाला है। अब बात कर लेते हैं क्रिटिक्स की कि क्रिटिक्स की क्या राय है सीज़न फाइव के बारे में। तो पिछले सीज़न की ही तरह इस सीज़न को भी क्रिटिक्स ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया है, बस थोड़ा सा बोर है बीच में पास्ट की वजह से, लेकिन आप इसको बहुत ही अच्छी तरीके से देख सकते हैं और आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। बात करें कि मेरी के मेरी क्या राय है इस सीज़न फाइव के बारे में, तो गाइस सिंपली एक बात कहूँगा कि गाइस बहुत ही ज़्यादा मुझे निराशा हुई कि पूरे के पूरे एपिसोड रिलीज़ नहीं किए गए, तैयार नहीं थे तो नहीं करने चाहिए थे। तो गाइज़ दिसंबर में ही मेरी राय कुछ चेंज हो पाएगी। तो मुझे तो ये जो पांच सीज़न थे नहीं रिलीज़ करने चाहिए थे, अब रिलीज़ कर दिए तो हम लोग इतने ज़्यादा अटैच्ड हैं इस वेब सीरीज़ से, तो देखने ही पड़ेंगे, क्या कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपने देख रखी है तो आपके लिए ये मस्ट वॉच है, नहीं देख रखी तो आप मिस कर सकते हैं। और जब इसके पांच एपिसोड और रिलीज़ हो जाते हैं तो साथ में देख सकते हैं, तो तब ज़्यादा मज़ा आएगा आपको। अगर आपको मेरे review ज़रा ही पसंद आते हैं तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताइए। और अगर आपने ये सीज़न फाइव देख लिया है तो आपकी क्या राय है सीज़न फाइव के बारे में, ये भी कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिए, साथ में नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दिए, उससे ये होगा कि हमारे review आपको सबसे पहले सीधे डायरेक्ट मिलेंगे। तो गाइज आप देख रहे हैं मूवीज़ मल्टीवर्स, तो बने रहिए मूवीज़ मल्टीवर्स में और देखते रहिए मूवीज़ मल्टीवर्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।